मैं पुल्वामा के आतंकी हमले में सहीद जवानों को आदर पुर्वक सद्धांजली अर्पित करता हूँ उन्होंने देश की सेवा करते हुए अपने प्राण न्योचावत किये है दुख की इस गड़ी में मेरी और हर भारतियों की सम्वेदनाई उनके परिवार के साथ है इस हमले की वज़े से देश में जितना आक्रोश है लोगों का खुन खौल रहा है ये मैं भली भाती समझ पा रहा है इस समय जो देश की अपेच्छाएं हैं कुछ कर गुजरने की भावनाएं हैं वो भी स्वाभाविक है हमारे सुरक्षावलों को पूर्ण स्वतंत्रताग दे दी गई है हमें अपने सैनिकों के शौरिय पर उनकी बहदूरी पर पूरा भरोसा है मुझे पूरा भरोसा है कि देश भक्ती के रंग में रंगे लोग सही जानकारियां भी हमारी एजन्सियों तक पहुँचाएंगे ताकि आतं को कुछलने में हमारी लड़ाई और तेज हो सके मैं आतं की संगधनों को और उनके सरपरस्तों को कहना चाहता हूँ कि वे बहुत बड़ी गल्ति कर चुके हैं बहुत बड़ी कीमत उनको चुकानी पड़ेगी मैं देश को भरोसा देता हूँ कि हमले के पीशे जो ताकते हैं इस हमले के पीश जो भी गुनेगार है उन्हें उनके किये की सजा अवश्य मिलेगी जो हमारी आलोचना कर रहे हैं उनकी भावनाओं का भी मैं आदर करता हूँ उनकी भावनाओं को मैं भी समझ पाता हूँ और आलोचना करने का उनका पूरा अधिकार भी है लेकिन मेरा सभी सात्यों से अनरोध है कि ये वक्त बहुती संवेदंसी और भावपल है पक्ष्म है या भी पक्ष्म है हम सब राजनीतिक छिंटा कसी से दूर है इस हमले का देश एक जुठ होकर के मकाबला कर रहा है देश एक साथ है देश का एक इस्वर है और यही विश्व में सुनाई देना चाहिए त्योंकि लड़ाई हम जीतने के लिए लड़ रहे है पूरे विश्व में अलग ठलग पड़ चुका हमारा पड़ोसी देश अगर यह समझता है कि जिस तरह के कृत्ते वो कर रहा है जिस तरह की साजी सहरत रहा है उससे भारत में अस्तिर्ता पैदा करने में सपल हो जाएगा तो वो ख्वाब हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दे वो कभी यह नहीं कर पाएगा और नहां कभी यह होने वाला है इस समय बड़ी आथिक ब्यहाली के दौर से गुजर रहे हमारे पडोसी देश को यह भी लगता है वो ऐसी तबाही मचा कर भारत को बढ़ाल कर सकता है उसके यह मनसुबे भी कभी पूरे होने वाले नहीं है वक्त ने शिद्ध कर दिया है कि जिस रास्ते पर वो चले है वो तबाही देखते चले है और हमने जो रास्ता अखत्यार किया है वो तरक्की करता चला जा रहा है 130 करोड हिंदुस्तानी ऐसी हर साजिश ऐसे हर हमले का मूह तोड़ जवाब देगा कई बड़ो देशों ने बहुती सक्त शब्दों में इस आतन की हमले की निंदा की है और भारत के साथ खड़े होने की भारत तो समर्थन की भावना जताई है मैं उन सभी देशों का आभारी हूँ और सभी से आवान करता हूँ कि आतंगबाद के खिलाब सभी मानोतावादी शक्तियों को एक हो करके लड़ना ही होगा मानोतावादी शक्तियों ने एक हो करके आतंगबात को परात्त करना ही होगा आतंग से लड़ने के लिए जब सभी देश एक मात एक स्वार एक दिशा से चलेंगे तो आतंगबात कुछ पल से जादा नहीं टिक सकता है साथ क्यों पुलवामा हमले के बाद अभी मनस्तिती और माहोर दुख के साथ आकरों से भरा हुआ है ऐसे हमलों का देश डटकन बुखावला करेगा यह देश रुकने वाला नहीं है हमारे वीर शहीदों ने अपने प्राण के आहूती दी है और देश के लिए मर मिटने वाला हर शहीद दो सपनों के लिए जिन्दकी लगाता है पहला देश की सुरक्षा दूसरा देश की समर्द्धी मैं सभी वीर शहीदों को उनकी आत्मा को नमन करते हुए उनकी आशिरवाद लेते हुए मैं फिर एक बार विश्वाद जताता हूँ कि जिन सब्दो सपनों को लेकर के उन्होंने जीवन को आहुद किया है उन सपनों को पूरा करने के लिए हम जीवन का पलपल खपा देंगे समरुद्धी के रास्ते को विहम और अधिक गती दे करके विकास के रास्ते को और अधिक ठाकत दे करके हमारे इन बीर शहीदों के आत्मा को नमन करते हुए आगे बढ़े